जैहिन दोस्तों आज हमारे पास एक बोर्ड रिसीव हुआ है इसमें प्रॉब्लम है कि चालू नहीं हो रहा है और मैंने इस पे कुछ काम भी कर रखा है और रिसीव करनेक बाद इसमें भीरेज सप्लाई नहीं बन रहे थी 3.3 बोल्ड तो मैंने आईसी को आप दिख रही ए 3.3 बोल्ड की आईसी है भीरेज सप्लाई मैंने चेक किया नहीं बन रही थी कुछ में मिश्टेक विज़से मैंने आईसी चेंज कर रखा है फिर भी कोई रिस्पांस नहीं हुआ है आई यह हम आगे चेक करते हैं कि क्या प् ज़रा है आई हम चेक करते हैं कि दिक्कत क्या है है कि डिक्राम प्राइब आते हैं आईसी चलते हैं आईसी नंबर के लेते हैं आईसी नंबर है इंव थी कि वू दू ठी और इस पे भीरेश सप्लाई बनती है 8 नमबर और 17 नमबर 8 नमबर पे 3.3 बोल्ड बन रहा है और 17 नमबर पीन पे बन रहा है ऐसा कि 5 बोल्ड आये चेक नमबर पीन पे सप्लाई बन रहा है कि नहीं आठ नमबर पीन 628 जीरो पॉइंट 8 7 अपलाई बन रहा है जो कि 3.3 बोल्ड ही मिल ला है और सबसे पहले हमें चेक कर लेना चाहिए इनेबलat Big In signal सबसे पहले हमें चेक कर लेना चाहिए Big InDIO सिग्नल आए यहाँ पे गौनल सोरह नंबर्स पे और इसके साथ एक Campaign तर और एक mo एक रॉसॉषम मेरे क्रिन साथ में है पहले सोरह नंबर पिन पे हम चेक करते हैं कि भी इन सप्लाई आ रही है कि नहीं आ रही है उसके बाद ही हम कोई आगे कदम उठा सकते हैं छेचे बाराज ठीक है चलो छेचे बाराज तेरा चौदा पंदरा सोलो इसपे भी सप्लाई नहीं बने यह सेवेंट 0.752 बन रहा है और इस कैप सीटर और रेस्टेंस वहां पर हम लोग चलते हैं चेक करने कैप सीटर है PC-80 PC-80 एक पिन इसका ग्राउंड होता है और दूसरा पिन बोल्टेज कित्व होता है जहां पर 19 बन रहा है और रेस्टेंस जीरो पॉइंट सेवें वन ओन आ रहा है और एक साइड अठारा बोल्ट बन रहा है और रेस्टेंस का आए कि काम होता है विरोध करना पर यहां पर पूरा की पूरी सप्लाई पार होनी चाहिए 19 बोल्ट जो कि हमें एक पीन पे 0.7 रूप बोल्ट मिला है जो कि है रेस्टेंस जी गडबर लग रहा है और इसको हम डायोड पे चेक करते हैं कितने पिलो ओम का बता रहा है ओवर लिमिट बता रहा है इस रेस्टेंस को हमें रिमूब करके अड़ करना पड़ेगा नियूँ मैंने एक रेस्टेंस खोच रख चुका हूँ अब इसको हम लोग रिमूब करके चेक करते हैं जो कि एक तरफ सप्लाई आ रहे हैं एक तरफ आउटपुट नहीं हो पा रहा है इसको हम लोग चेंज करते हैं एक रहे हूँ करते हैं इसको चेंज कर चुके अब इसको हम लोग चेक करते हैं मल्टीमेटर दिखाईएगा और हमें एक तरब तो 18 वोल्ट मिली रहा था अब दूसरे तब चेक कर लगते हैं मतलब रेजिस्टेंस के दिख्के थे जो पावर था वो आउटपुट हो रहा है अब इसको हम लोग ओपेन करके देख लेते हैं लिप्टप ओपेन भी हो रहा है और सप्लाई भी ले रही है पूरी इसमें रिसीब करने के बाद हमने काम क्या क्या किया यह आपको हम बता देते हैं जब मैंने इस बोड को रिसीफ किया दुकंदार के हाथ से 3.3 बोल्ड की आईजी जो थी ओवर हीट हो रही थी तो मैंने 3.3 बोल्ड पे एक वीडियो तो सूटी कर रखा था इसलिए मैंने सोचा कि इसको रिपैर करते हैं पर प्रॉब्लम कहीं और से था तो मैंने स्ट्राइक वीडियो अब और डाल देते हैं इसके इसकी आइसी की मेन ही सप्लाई भी इन सप्लाई जो आइसी की मेन सप्लाई हो यह इसी को नहीं मिल ला था सबसे पहले हम लोग चेक क्या करेंगे आपको हम आज इसमें बताते हैं कि जब हम लेटाप को रिसीब कर लेते हैं जब हम काम कर रहे हैं तो सबसे पहले हम कौन सी सप्लाई चेक करेंगे सबसे पहले हम आइसी के बी इन सप्लाई जो उसकी है 11 वोलट सप्लाई हो और इसे हम उसके फोर इसह करना चाहिए तो उन्नेश बोलट आहती है फिरेस सिग्नल 3 वोल्ट मिकिक हौण बीयरश सिग्नल चाहिए फिर उसके बाद उस को इनेबल्स ब्ला है이면 मिलना एकि ने अगर आपको काम करने में कोई दिक्कत या परसानी होती है तो आप मुझसे कॉंटेट कर सकते हैं कॉंटेट करने के लिए मेरा मोबाइल नंबर है 829-183106